इस मूवी में हम देखेंगे कि इंस्टाग्राम पर एक चालीस साल का आदमी अपने आप को सोलह साल का एक हैंडसम लड़का बताकर एक चौदह साल की लड़की से चैटिंग करता है और उसे अपने जाल में फंसाकर बहला फुसलाकर उस लड़की के साथ जबरदस्ती घपाघप कैसे करता है, ये हम देखेंगे। और दोस्तों, अगर आपको ये मूवी हिंदी डब में देखनी है तो कमेंट बॉक्स में आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, तो आप हमारी चैनल ज्वाइन करके ये मूवी देख सकते हो। कहानी की शुरुआत में हम एक चौदह साल की लड़की एना को देखते हैं जो कि म्यूजिक सुनते हुए अपने लिए जूस बना रही होती है और साथ ही वो किसी चार्ली नाम के लड़के के साथ इंस्टा पर चैटिंग करते हुए बात भी कर रही थी। इसके बाद हम एना की फैमिली को देखते हैं जो सभी साथ मिलकर खाना खा रहे होते हैं। फैमिली के सभी लोग खुश दिखाई दे रहे होते हैं, खासकर एना तो बहुत खुश होती है क्योंकि वो एक चार्ली नाम के लड़के के साथ बातें करने लगी हैं। वो चार्ली नाम का लड़का अपने आप को सोलह साल का बताता है, पर एना ने उस लड़के को कभी देखा नहीं था। वो सिर्फ उसके साथ चैटिंग करते हुए बातें करती थी। एना के मॉम डैड को भी पता है कि एना एक लड़के के साथ चैटिंग करती है और एना की जन्मदिन पर उसके डैड एना को एक लैपटॉप गिफ्ट करते हैं। अब लैपटॉप पाके एना की खुशी का ठिकाना नहीं रहता। एना को लैपटॉप मिल जाने के बाद एना रात रात भर उस लड़के के साथ चैटिंग करने में लग जाती है। एना को चार्ली के साथ बात करते हुए बड़ा मजा आ रहा होता है और एक रात जब वो अपने कमरे के अंदर होती है तो वो लैपटॉप के जरिए चार्ली को अपने फोटो सेंड करने लग जाती है। फिर अगली सुबह जब एना चार्ली के साथ बात कर रही होती है तब चार्ली एना को बताता है कि वो सोलह साल का नहीं बल्कि बीस साल का है। ये जान के एना थोड़ा चौंक जाती है, लेकिन फिर भी वो चार्ली को एक्सेप्ट कर लेती हैं। फिर चार्ली अपनी फोटोज भेजता है। चार्ली की फोटोज देखकर एना के सोए हुए अरमान जाग उठते हैं क्योंकि चार्ली काफी हैंडसम था। फिर एना एक पार्टी से घर आने के बाद वो फिर से चार्ली के साथ चैटिंग करने में लग जाती है। वो उसके ही ख्यालों में खो जाती है। चार्ली के साथ बात करते हुए उसको बहुत ही अच्छा लगता है। फिर अगले दिन एना चार्ली के साथ चैटिंग करने में लगी होती है। तब वो जान पाती हैं कि चार्ली बीस साल का नहीं बल्कि पच्चीस साल का है। ये जानकर एना काफ़ी हैरान हो जाती हैं, लेकिन फिर भी वो चार्ली को एक्सेप्ट कर लेती हैं और उसके साथ पूरी रात बातें करती हैं। उसके बाद चार्ली एना को एक मॉल में मिलने के लिए बुलाता है। फिर हम देखते हैं कि एना तो बनठन के तैयार होकर मॉल में पहुंच जाती है। एना बहुत ही खुश दिखाई दे रही होती है। वो चार्ली से मिलने के लिए बहुत ही एक्साइटेड होती है। वो बैठ के चार्ली का इंतजार कर रही होती है। तभी उसके पास एक अधेड़ उम्र का आदमी आता है। एना उससे उसके बारे में पूछती है। इस पर वो आदमी अपने आप को चार्ली बताता है। वो अपने आप को एना के साथ बातें करने वाला चार्ली बताता है और वो आदमी करीब चालीस साल का होता है। इस बुढ़े को देखकर एना के अरमानों पर पानी फिर जाता है। उसे बिल्कुल भी विश्वास नहीं होता कि यही चार्ली है। एना सोच रही थी कि चार्ली बीस या पच्चीस साल का लड़का होगा, लेकिन ये तो बुढ़ा निकला। उसके बाद ये आदमी एना के साथ बैठ जाता है और एना के साथ बातें करने लगता है। वो एना को बातों से बहलाने फुसलाने की कोशिश करने लगता है। वो एना से कहता है कि प्यार में एज मैटर नहीं करती, मैं तुम्हें दिल से चाहता हूं, ये मैटर करता है, मुझे इग्नोर मत करो। मैं ही तुम्हारा वो प्यारा सा चार्ली हूं जिससे तुम दो महीनों से बातें करती आ रही हो। ये बुढ़ा अपने आप को एना का बॉयफ्रेंड बता रहा होता है और ये आदमी अपने टैलेंट से एना के साथ चिकनी बातें करते हुए एना को बहला फुसला के मना ही लेता है और अपनी बातों से बहला फुसला कर एना को पटाने में कामयाब हो जाता है।
वो एना को अपने साथ टाइम स्पेंड करने के लिए बोलता है और दोनों एक रेस्टोरेंट में आ जाते हैं और दोनों साथ में ही मज़े से बातें करते हुए खाना खाने लगते हैं। फिर ये सब खत्म हो जाने के बाद ये आदमी एना को एक ड्रेस गिफ्ट करता है। उसके बाद ये आदमी एना को एक रूम में ले जाता है। यहाँ पर ये आदमी एना के साथ बातें कर रहा होता है। तभी हम देख पाते हैं कि ये सभी कैमरे में रिकॉर्ड हो रहा है और इन सब के बारे में एना को कुछ भी पता नहीं होता। अब उसके बाद ये बूढ़ा आदमी एना के सारे कपड़े उतार देता है और उसके साथ इंटीमेट होने लगता है। यहाँ पर एना का मन नहीं होता, फिर भी वो आदमी उसके साथ घपाघप करने में कामयाब हो जाता है। फिर ये सब हो जाने के बाद एना अपने घर आ जाती है। फिर अगले दिन एना उस आदमी के साथ बात करने की कोशिश करती है, पर एना का उससे कोई कांटेक्ट नहीं होता और ना ही वो आदमी एना को रिप्लाई देता है। अब स्कूल में आने के बाद एना फिर से चार्ली के साथ कांटेक्ट करने की कोशिश करती है, लेकिन चार्ली उसके फ़ोन का कोई भी जवाब नहीं दे रहा था। ये देखकर एना रोने लगती है और वो ये सब कुछ अपनी बहन को बता देती है कि चार्ली ने उसके साथ क्या क्या किया। और उसकी बहन ये सब जानने के बाद स्कूल के प्रिंसिपल को सब कुछ बता देती है और ये सब जानने के बाद पुलिस यहाँ पर आती है और एना को अस्पताल लेके जाती है। अब एना के मॉम डैड को जब ये पता लगता है तो वो तुरंत अस्पताल में आ जाते हैं और फिर एक पुलिस ऑफिसर को दिखाया जाता है जो कि इस केस की जांच में लग जाता है और उसे लगता है कि एना का शोषण हुआ है। वो जांच करते हुए अपराधी को पकड़ने की कोशिश करने लग जाते हैं। सबसे पहले वो एना के घर आकर एना के लैपटॉप से ये सारे चैट्स हिस्ट्री को चेक करते हैं और चार्ली के साथ बात करते हुए उसका लोकेशन ट्रैक करने की कोशिश करने लगते हैं, लेकिन ये सब चार्ली समझ जाता है और वो कॉल को कट कर देता है। एना के डैड इन सब से काफ़ी गुस्से में होते हैं और वो बस अपनी बेटी को इमेजिन करते हैं कि उसका किस तरह शोषण किया गया होगा और वो उसी के ही बारे में सोचने में लग जाते हैं। एना जब अस्पताल में होती है तब एक डॉक्टर एना से पूछताछ करती है कि तुम्हारे साथ क्या क्या किया गया था। तब एना डॉक्टर को सब बताने लगती है। एना चार्ली के बारे में अच्छी अच्छी बातें डॉक्टर को बताने लगती है, जिसका मतलब कि एना को अभी भी चार्ली से प्यार है। चार्ली एना के डेड की उम्र का था, लेकिन उसके बावजूद भी एना को उससे प्यार है। फिर अगले सीन में हम देखते हैं कि एफ बी आई को कुछ क्रिमिनल की तस्वीर मिलती है। एना के डेड को उसमें से एक आदमी के ऊपर शक होता है। वो एना से कहते हैं वो देखे कि क्या वो आदमी इनमें से कोई एक है, लेकिन ये देखकर एना अपने डेड से ही गुस्सा होने लगती है। वो चार्ली को ना ढूंढने को बोल रही है क्योंकि वो अभी भी चार्ली को प्यार करती हैं। लेकिन एना के डेड को जिस आदमी पर शक होता है वो पता कर लेता है कि वो आदमी कहाँ पर है और वो उस आदमी के घर के पास जाता है, लेकिन वो उस टाइम कुछ भी नहीं करता। फिर इसके बाद एना के मॉम डैड को एफ बी आई से पता चलता है कि एना पहले से ही जानती थी कि वो आदमी सोलह साल का नहीं बल्कि पच्चीस साल का है और उससे मिलने के बाद वो एक चालीस साल का बुढ़ा निकला। ये सब जानने के बाद भी एना ने अपने मॉम डैड को कुछ नहीं बताया होता और इसी वजह से एना के डैड बहुत ही ज्यादा गुस्सा होने लगते हैं। अगले सीन में हम देखते हैं कि एना के डैड उस आदमी को रंगे हाथ पकड़ने के लिए लड़की की एक फेक I D बनाकर उस आदमी के साथ बात करते हैं। फिर अगले दिन एना के डैड उसके रूम में उससे बात करने के लिए आते हैं, लेकिन एना उनके ऊपर गुस्सा करने लगती है। उसके डैड उस अपराधी को पकड़कर मारना चाहते हैं, लेकिन एना ऐसा नहीं चाहती। वो अब भी उस आदमी को चाहती है।
अब एना के डैड काफी गुस्से में उसके घर के अंदर घुसकर उसकी अच्छे से धुलाई करते हैं। वो उसे जान से मारना चाह रहे होते हैं, पर आखिर में वो ऐसा नहीं करते। अब इसके बाद हम एना को देखते हैं जहां एना ये सब भूलकर आगे बढ़ना चाहती हैं और हम देखते हैं एना वॉलीबॉल मैच खेल रही होती है और वहीं पर एना की मॉम डैड एना का मैच देख रही होती है। तभी एना के डैड एक आदमी को देखते हैं और उन्हें लगता है कि ये वही आदमी है जिसने एना के साथ ऐसा किया है और गुस्से में आकर एना के डैड उस आदमी को बुरी तरह मारने लगते हैं, लेकिन तब उन्हें पता चलता है कि ये वो आदमी नहीं है। अब इस बात से एना अपने डैड से बहुत गुस्सा हो जाती है क्योंकि एना ये सब कुछ भूलना चाहती है, लेकिन उसके डैड ने ये सब करके उसको फिर से याद दिला दिया। अब अगले सीन में जब एना स्कूल में होती है तो उसको पता चलता है कि उसकी फोटोज के साथ किसी ने छेड़छाड़ करके गंदी वेबसाइट के ऊपर अपलोड कर दिया है। ये देखकर एना काफी डरने लगती है और घबराई हुई एना तुरंत अपने घर आ जाती है। घर पर उसके डेड होते हैं, पर एना सीधे अपने कमरे में आ जाती है। कमरे में आकर एना करने का सोचती है और वहीं उसके डेड खाना बना रहे होते हैं और उनको तो ये भी पता नहीं होता कि एना अपने कमरे के अंदर है। तभी उसकी वाइफ का कॉल आने के बाद उसे ये पता चलता है कि एना सुसाइड करने जा रही हैं। अब ये जानकर एना के डेड बिना समय गवाए तुरंत एना के कमरे की तरफ जाते हैं और देखते हैं कि दरवाज़ा अंदर से लॉक होता है, तो किसी तरह से वो दरवाजे को तोड़ते हैं और अंदर जाते हैं। तब वो देखते हैं कि एना की हालत काफ़ी सीरियस होती है क्योंकि उसने कुछ गोलियां खा ली थीं, तो उसके डेड तुरंत उसे हॉस्पिटल लेके जाते हैं। फिर कुछ समय बाद एना ठीक हो जाती हैं और अपने घर पर आने के बाद वो अपने डेड के पास जाती हैं। उसके डेड उससे बात करते हुए रोने लगते हैं और अब लास्ट सीन में हम उसी आदमी चार्ली को देखते हैं जिसने एना को बहला फुसलाकर उसके साथ गलत काम किया था और हम देखते हैं कि उसका भी एक परिवार है और यहीं पर यह मूवी खत्म हो जाती है। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको ये मूवी कमेंट में ज़रूर बताना और ऐसे वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। और दोस्तों, अगर आपको ऐसी ही romantic Bollywood movie Hindi dub में देखनी है तो हमारी टेलीग्राम चैनल ज़रूर ज्वाइन कर लेना। धन्यवाद।